नमस्कार दोस्तों, welcome to Market Kya Lagta Hai. आज के इस video में हम डिस्कस करेंगे NIFTY और BANKNIFTY का ईओडी Setup क्या है और साथ में डिस्कस करेंगे इंट्राडे में कौन से लेवल के ऊपर Bullish और किस लेवल के नीचे Bearish देखना चाहिए। और साथ में हम FINNIFTY, गोल्ड, SENSEX और आ, आ, सिल्वर ये सब का लेवल पे भी बात करने हैं कि किस लेवल के ऊपर आपको Bullish या Bearish देखना चाहिए। वीकेंड analysis जो कि NIFTY 50 के स्टॉक पे बात करते हैं कि कौन सा स्टॉक जो कि Setup उसका Bullish है, किस स्टॉक के NIFTY 50 के किस स्टॉक का Setup Bearish है या Setup न्यूट्रल है, तो इस पे भी बात करने वाले हैं। आ, पूरे 50 स्टॉक देखने वाले हैं और साथ में ब्रेथ analysis भी करेंगे, plus other all asset class का भी चार्ट देखेंगे। तो आ, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं NIFTY से। थर्सडे को NIFTY आ, आ, 19 पॉइंट पॉजिटिव क्लोज दिया और BANKNIFTY 129 पॉइंट निगेटिव क्लोज दिया। तो क्या आ, यहाँ पे NIFTY के ईओडी में कुछ Setup चेंज हुआ है? तो ये NIFTY ईओडी का चार्ट है NIFTY 50 का। यहाँ लॉन्ग कॉलम ऑफ एक्स अभी भी है, कुछ भी चेंजेस नहीं हुआ है। हाँ, ये Setup तो क्लियर दिख रहा है कि Bullish है NIFTY के ईओडी Setup में, because price is trading above moving average और Bullish पैटर्न है। बट अब यहाँ पे अगर करंट सिनेरियो की अगर हम बात करें तो हो सकता है ये सेम कॉलम ऑफ एक्स में खींच दे और 22,742 तक चला जाए, ये सेम रैली कंटिन्यू रहे, पॉसिबिलिटी है। बट अगर यहाँ पे एक छोटा रिट्रेसमेंट होता है जो कि कॉलम रिवर्सल वैल्यू अगर हम देखें तो 22,400 के नीचे अगर आके क्लोज होता है और उसके बाद अगर डबल टॉप बाई मिलता है या सिंपल इसी लेवल से कोई भी अगर डबल टॉप बाई मिलता है तो वो एक बड़ी तेजी के लिए हो सकती है तैयारी। ऐसे भी अपसाइड जो काउंट है 23,000 जरूर ओपन है। तो ये ईओडी बेसिस पे जो मुझे दिख रहा है ओवरऑल चार्ट Setup Bullish है। Next follow through will be interesting और उस पे आपको नजर रखना चाहिए। अब NIFTY बैंक की बात कर लेते हैं। NIFTY बैंक में कुछ चेंजेज है या नहीं, तो यहाँ पे हम 0.15% का चार्ट देखते हैं। अब ये BANKNIFTY का ईओडी चार्ट है, डेली चार्ट। अब यहाँ से अगर 45 डिग्री ट्रेंड लाइन अगर आप ड्रॉ करो तो Bearish 45 degree trend line already break कर चुका है, जो कि ये ऑल टाइम हाई से हमने ड्रॉ किया है 45 डिग्री ट्रेंड लाइन। तो ऑल टाइम हाई 45 डिग्री ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट है। अब यहाँ रिस्क रिवार्ड अफोर्डेबल नहीं है।
सो नेक्स्ट फॉलो थ्रू वो एक इंटरेस्टिंग कैंडिडेट हो सकता है, यानी इंटरेस्टिंग जगह हो सकता है जहां पे आप फिर से री एंटर आप कर सकते हो। अगर आपके आप NIFTY और BANKNIFTY ऑलरेडी अगर आप, अ, एंट्री पहले से लिए तो जरूर स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस फॉलो कीजिए। बट करेक्शन जो है अब, अ, अ, जो कॉलम रिवर्सल यानी 47,680 के नीचे अगर आता है, क्लोज होता है और उसके बाद अगर डबल टॉप बाई आता है तो पॉसिबिलिटी है ये 49,200 और उसके ऊपर भी जा सकते हैं। ये अभी कंजर्वेटिव काउंट हमने प्लॉट किया है, but overall chart setup bullish है और, अ, अ, BANKNIFTY का जो लेवल है 45,900 के नीचे जब तक नहीं आता है तब तक कोई भी Bearish आप अपॉर्चुनिटी के लिए ईओडी बेसिस पे एटलीस्ट आप अवॉइड कीजिए। NIFTY के लिए 21,900 के नीचे जब तक क्लोज नहीं होता है तब तक आप ईओडी बेसिस पे Bearish अवॉइड कीजिए। हाँ, अब आप बोलेंगे कि आप इंट्राडे का लेवल Bullish और Bearish देते हो। दोस्तों ये रीजन ये है कि इंट्राडे में मल्टीपल यानी स्विंग होता है और किसी दिन हो सकता है कि 100-200 पॉइंट नीचे, फिर दूसरे दिन 100-200 पॉइंट ऊपर। तो दो लेवल जब आपका रहता है और अगर जिस लेवल के, अ, ब्रेक करता है उस लेवल के हिसाब से आपको इंट्राडे ट्रेड लेना है। तो दोनों जो ट्रीटमेंट होना चाहिए दोनों अलग-अलग होना चाहिए। दूसरा हो सकता है कि आपका Setup Bullish है ईओडी में तो हम Bullish ही ट्रेड लेंगे, ये भी एक अप्रोच है जो कि आप कर सकते हो कि Setup डेली में Bullish है तो इंट्राडे में अगर Bullish अपॉर्चुनिटी मिलेगा तो ही लेंगे, अदरवाइज अवॉइड करेंगे। तो ये एक, अ, जो अप्रोच है, ऐसा कोई भी ऐसा नहीं है कि हाँ कि ये अप्रोच गलत है वो अप्रोच सही है, ऐसा कुछ नहीं है। दोनों अप्रोच, आ, अपने आप में सही है और, आ, कोई एक अप्रोच को लेके और चलना होता है, आ, Trading में और उसको कंटिन्यू करना है। तो वही सेम जैसे अगर Bearish ईओडी Setup हुआ तो ही हम Bearish अपॉर्चुनिटी लेंगे, अदरवाइज will avoid. तो आप इस एंगल से आप करोगे क्या कि एटलीस्ट आप अगेंस्ट द ट्रेंड ईओडी के बेसिस पे आप नहीं जा रहे हो इंट्राडे। बहरहाल अगर हम इंट्राडे की बात करें कि थर्सडे को इंट्राडे में क्या कुछ चेंजेस हुआ, तो, आ, sort of sideways move clear दिख रहा है कि कुछ खास मूव नहीं हुआ और, अ, 19 पॉइंट तो हुआ ही था। बट कल के लिए, अ, कल के यानी, अ, मंडे के लिए जो लेवल है अगर 22,630 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबिलिटी है एक अपसाइड आपको मूव मिले, और 22,400 के नीचे अगर, आ, सस्टेन होता है तो आपको डाउन साइड मूव आपको मिल सकता है। अब ये 400 और 630 ये 230 पॉइंट का ऑलमोस्ट रेंज है, इसके बीच में क्या करना चाहिए दोस्तों? अगर मंडे के 22,500 के नीचे अगर सस्टेन होना शुरू हुआ तो आप 630 यानी वन सिक्स थर्टी के, अ, का स्टॉप लॉस प्लेस करके या अगर ये हाई का, आ, 600 और 620 का ये स्टॉप लॉस प्लेस करके आप शॉर्ट के लिए जा सकते हो। ये एक अप्रोच है जो कि एग्रेसिव ट्रेडर के लिए। बट अगर आप कंजर्वेटिव ट्रेडर है तो शॉर्ट करते हो 630 स्टॉप लॉस, बाई 530 के नजदीक में अगर साइडवेज मूव है तो, सॉरी 400 के नजदीक में ही आप बाई कीजिए। 400 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो आप सेल के साइड देखिए। तो ये NIFTY का लेवल रहा। अब अगर BANKNIFTY की बात कर लेते हैं तो BANKNIFTY का chart setup, overall chart setup थोड़ा जरूर, आ, आ, Bullish टू Bearish जरूर हुआ है, बिकॉज प्रीवियस टू एंकर के नीचे नहीं आए, क्लोज दिया है। बट मंडे को अगर आप देखोगे तो टू एंकर अगर यहीं पे इसी के नीचे अगर सस्टेन होना शुरू होता है तो पॉसिबिलिटी है Bearish अपॉर्चुनिटी। तो 48,350 के ऊपर अगर जाता है तो पॉसिबिलिटी है अपसाइड मूव आपको मिले, और forty seven thousand, आ, 47,850 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो एक डाउनसाइड मूव मिल सकता है जो कि 47,460 का। तो ये, ये दो लेवल है जिसपे आप नजर रख सकते हो। उसके बाद हम आते हैं SENSEX पे। SENSEX का क्लियर यस अभी भी Bullish है, जैसे NIFTY वैसे ही SENSEX का चार्ट Setup Bullish है। जो लेवल जो है अगर 74,250 के ऊपर अगर जाता है तो पॉसिबिलिटी है एक अपसाइड मूव मिले और 585 तक जा सकता है। डाउनसाइड मूव 73,500 के नीचे ही Bearish अपॉर्चुनिटी, उसके ऊपर अगर 73,000, आ, 74,000 ब्रेक करता है तो एक पॉसिबिलिटी एग्रेसिव ट्रेडर वहां पे देख सकते हो, अगर आपका TOI भी सपोर्ट करता है तो। तो ये SENSEX का लेवल रहा। अब देखते हैं FINNIFTY का लेवल क्या रहता है। तो FINNIFTY में 21,100 के ऊपर अगर जाता है तो आपको Bullish अपॉर्चुनिटी, और 21,000 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो Bearish अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। ओवरऑल चार्ट Setup यहां पे भी Bullish टू न्यूट्रल आप बोल सकते हो। तो, अ, overall FINNIFTY, NIFTY, BANKNIFTY और SENSEX ये सबका लेवल हो गया। अब बात कर लेते हैं गोल्ड और, अ, सिल्वर की। तो गोल्ड एक बड़ा मूव दिया है। आ, अम, जब हमने बोला 62,000 यानी ये लेवल अगर मल्टीपल रेजिस्टेंस ब्रेक, वहां से क्लियर एक अपसाइड मूव आ रहा है। सो 62,200 से लेकर और 65,300 ऑलमोस्ट हो गया, जो कि, आ, 3,000 पॉइंट आप बोल सकते हो, 3,000 पॉइंट आपके फेवर में विदाउट एनी सेलिंग। अभी डी स्मार्ट लाइन अभी भी नहीं आ रहा है, डी स्मार्ट लाइन के नीचे नहीं आ रहा है। सो, कल के लिए यानी, आ, आ, अभी से अगर हम लेवल की बात करें मंडे को, तो पॉसिबिलिटी है अगर प्राइस जो है 65,550 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबिलिटी है एक अपसाइड मूव आपको मिले, और अपसाइड अगर मूव मिलता है तो ये 65,920 और 66,350 ये जा सकता है। और अगर गोल्ड 65,050 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो Bearish यानी रिवर्सल आपका हो सकता है। सिल्वर की बात करें, सिल्वर अभी फ्लैट है, आ, बट बहुत ही अच्छा मूव ऑलमोस्ट दिया है 68,600 से लेकर 74,000, तो ऑलमोस्ट एक अच्छा खासा मूव दिया है। और आ, उसके लिए 74,350 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबिलिटी है अगर आप आ, एक Bullish अपॉर्चुनिटी फिर से आपको मिले, और 73,700 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबिलिटी है Bearish अपॉर्चुनिटी। और इसमें अगर आपको live chart D smart line plot करके आप रखो और डी स्मार्ट के नीचे अगर जाता है तो Bearish डी स्मार्ट के ऊपर Bullish, इस तरह का एक पैटर्न आप आ, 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 कर सकते हो। तो ये रहा ओवरऑल चार्ट सेटअप की बात हो गई। अब देख लेते हैं ओआई के हिसाब से क्या कुछ चेंजेज हुआ है। तो यहाँ आ, आ, अगर हम आ, ओपन इंटरेस्ट में आएंगे और यहाँ पे NIFTY के लिए अगर हम बात करें तो आ, अगले का यानी फोर्टीन्थ मार्च का यहाँ एक यस 22,400, ये जो पुट ओआई है यहाँ पे सबसे ज्यादा है 22,500। तो कॉल और पुट 22,500 का ये एक जो दिख रहा है मुझे सपोर्ट और रेजिस्टेंस, मतलब यहां से ट्रेंड डिसाइड होने वाला है मंडे से। अगर 500 के ऊपर अगर सस्टेन हो गया तो पॉसिबिलिटी है अगला 23,000। अगर 500 रेजिस्टेंस लेकर और डाउनसाइड अगर आया और 22,400 किसी कारणवश ब्रेक कर गया 22,400, तो पॉसिबिलिटी है एक फिर से एक फॉल दे। तो 22,400 और 22,500 ये 100 पॉइंट का जो रेंज है, आप 100 एंड 150 यानी 22,550 आप पकड़ के चलो। सो ये 22,550 और 22,350 ये 200 पॉइंट का जो रेंज है, इस रेंज के बाहर जब निकलेगा तो एक फिर से एक आपको बड़ा मूव मिल सकता है। ये ओआई के हिसाब से तो मुझे दिख रहा है। अब अदर एसेट क्लास की बात करें तो गोल्ड एक आउट परफॉर्म जरूर कर रहा है, बट अभी भी NIFTY डी स्मार्ट के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। सो डी स्मार्ट लाइन के ऊपर तो बेरिशनेस तो नहीं दिख रहा है अभी NIFTY में। हाँ, Bullish जरूर है। Other asset class out perform नहीं कर रहे हैं, अंडर परफॉर्म कर रहा है, only gold under perform out perform कर रहा है। तो ये भी NIFTY के हित में जाता है, NIFTY के फेवर में जाता है, तो पॉसिबिलिटी है और आउट परफॉर्म करे।
अगर ये अंडर परफॉर्म कंटिन्यू रहता है तो ये गुड साइन रहेगा फॉर इक्विटी मार्केट। अब RZONE में गए और यहां पे ब्रेथ analysis एक बार देख लेते हैं कि ब्रेथ चार्ट क्या इंडिकेट कर रहा है। तो हमने यहां NIFTY 50 सिलेक्ट किया और NIFTY 50 चार्ट स्कैन किया। सो इससे ब्रेथ का वैल्यू मालूम चलेगा कि NIFTY 50 का आज के डेट में ब्रेथ क्या है। तो दोस्तों कल जो था यानी एक दिन पहले 60 था, उसके बाद 60 और आज 56। इसका मतलब क्या है, भले ही कल का जो क्लोजिंग था 22,474, आज 22,483, बट 1% के ब्रेथ का जो वैल्यू है वो नीचे आया, मतलब सॉर्ट ऑफ डाइवर्जेंस तो मुझे दिखा एक कैंडल, लेकिन क्या ये एनफ है? सी, एक कॉशियस अप्रोच तो है, इधर दिख रहा है कि हाँ कि थोड़ा सा कॉशियस आपको रहना चाहिए। साथ में ये एक डाइवर्जेंस भी मुझे दिख रहा है, डाइवर्जेंस मतलब, अ, क्रॉसओवर दिख रहा है, not divergence. So crossover, bearish crossover दिख रहा है। अगर ये कंटिन्यू अगर रहता है तो ये छोटा हो सकता है कि एक, अ, सेल ऑफ आए। अब दोस्तों अगर यहां पे अगर आप, अ, सिंपल भी अगर analysis अगर आप करते हो तो हायर टॉप हायर बॉटम अभी भी फॉर्मेशन रेट जारी है। तो जब तक प्रीवियस स्विंग को ब्रेक नहीं करता है तब तक बहुत ज्यादा डरने की बात नहीं है। प्रीवियस स्विंग को अगर ब्रेक किया तो आप समझ लो कि हाँ कि हो सकता है कि अब सेल ऑफ। जैसे हम NIFTY 50 का अगर आप चार्ट 0.10 पे अगर आप प्लॉट करो और प्रीवियस स्विंग का जो लेवल है वो 21,950, इसका मतलब क्या है, जब तक 21,900 ब्रेक नहीं करता है तब तक डरने की बात नहीं है, बहुत ज्यादा डरने की बात नहीं। हाँ, 21,900 जिस दिन ब्रेक कर दिया मतलब फर्स्ट साइन हो जाएगा कि अब हम रिवर्स हो रहा है। बट मुझे जो दिख रहा है ब्रेथ के हिसाब से अभी पार्टिसिपेशन बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, 56% का है, ऑल टाइम हाई ले रहा है NIFTY, all time high, breadth 56% है, पार्टिसिपेशन यानी इसका मतलब पूरी तरह से बहुत ज्यादा नहीं है। सो थोड़ा ऊपर में जाएगा लेकिन धीरे धीरे साइडवेज होते हुए जा सकता है। या दूसरा अगर डाइवर्जेंस अगर कंटिन्यू है तो पॉसिबिलिटी है एक सेल ऑफ आपको दिख जाए, छोटा सेल ऑफ या टाइम कंसोलिडेशन या प्राइस कुछ तो होने वाला है, ये क्लियर है।
अब video के लास्ट पार्ट में आ जाते हैं, जहां पे हम NIFTY 50 की बात करेंगे। और हमने आ, आ, लास्ट video में कवर किया था कि ओएफएसएस पे आप ध्यान रखिए, और ओएफएसएस का अगर आप थर्सडे का अगर आप चार्ट देखोगे तो एक अच्छा खासा मूव दिया, जो कि थर्सडे को ऑलमोस्ट इसने 4% का अप दिया। और फोर परसेंट का मतलब 8000 का स्टॉक में ऑलमोस्ट तीन, थ्री हंड्रेड और थ्री फिफ्टी पॉइंट का हो जाता है, जो कि ये एक अच्छा एल एन टी वो भी अच्छा मूव दिया। तो ये दोनों स्टॉक अच्छा किया। बट अब क्या, तो NIFTY 50 का स्टॉक देखते हैं कि क्या वहां पे कोई फ्रंट लाइन पे, फ्रंट जो आ, लाइन स्टॉक है वहां पे कोई Bullish ब्रेकआउट हो रहा है। तो उसके लिए हमने NIFTY 50 किया, यहां ग्रुप सेलेक्ट किए और 45 डिग्री ट्रेंड लाइन यानी ऑटो 45 डिग्री ट्रेंड लाइन हमने प्लॉट कर दिया। और उसके बाद एक एक पॉइंट टू फाइव परसेंट रखते हैं और एक एक स्टॉक पे हम डिस्कस करेंगे। तो हम 45 डिग्री ट्रेंड लाइन यहां पे प्लॉट कर दिए और उसके बाद NIFTY 50 भी हमने सेलेक्ट किया है। तो फर्स्ट स्टॉक जो है अदानी, इसमें क्या दिख रहा है, क्लियर दिख रहा है कि यहाँ की, आ, यहाँ पे आ, न्यूट्रल है। Bullish कब होगा, अगर Bullish three two, sorry three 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 five के ऊपर अगर जाता है तो Bullish अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। Next stock Adani ports, Bullish setup bullish है। नेक्स्ट डबल टॉप बाई 1345 के ऊपर आपका इनिशिएट यानी फ्रेश पोजीशन आप ऐड कर सकते हो। पैटर्न जो फेलियर लेवल जो है अगर उसके ऊपर अगर जाता है तो जो भी डबल बॉटम सेल वो आपका पैटर्न फेलियर, but overall chart setup bullish है। Apollo hospital chart setup bearish है, बट रिस्क रिवार्ड अफोर्डेबल नहीं है, wait for the next follow through. Asian paint chart setup neutral है एशियन पेंट का, पॉसिबिलिटी है कि ये कॉन्ट्रा काउंट जिसको हम बोलते हैं, तो कॉन्ट्रा काउंट से पॉसिबिलिटी है कि 2885 तक जाए, but overall chart setup neutral है। Axis bank chart setup bullish, next double top buy यानी 1125 के ऊपर आप अपॉर्चुनिटी देख सकते हो। कुछ खास आ, आ, बड़ा बजाज ऑटो एक बड़ा मूव मुझे दिख रहा है और आ, तो हमेशा हम बोल रहे हैं कि बजाज ऑटो पे काफी दिन के बाद ये एक सेल ऑफ और उसके बाद डबल टॉप बाई, तो Setup Bullish है। उसके बाद अभी करंट रिस्क रिवार्ड अफोर्डेबल नहीं है, लेकिन ये अगर यहां से कोई भी करेक्शन अगर आता है, कोई छोटा करेक्शन और उसके बाद अगर ब्रेकआउट अगर आता है तो इसको आपको छोड़ना नहीं चाहिए। ये एक इसमें तेजी दिख रहा है, तो बजाज ऑटो पे नजर रखिए, चार्ट बहुत ही बढ़िया उम्दा है। आ, बजाज फिनसर्व Bearish नहीं न्यूट्रल है, और लेकिन Bearish बिलो 1549 के नीचे अगर जाता है तो आपको Bearish दिखना चाहिए। बजाज फाइनेंस Bearish है, बट जो Setup, आ, आ, यानी, आ, 63,000 के, सॉरी, 6300 के नीचे अगर आता है क्लोजिंग बेसिस पे तो पॉसिबिलिटी है एक आपको अपॉर्चुनिटी मिले, तब तक तो अभी नहीं दिख रहा है। Bharti Airtel chart setup bullish, but wait for the same Bajaj Auto जैसा केस है, wait for the next follow through. Follow through पे ये interesting candidate, cluster of count भी मुझे दिख रहा है भारती एयरटेल में। सो, यहां से अगर आप प्लॉट करोगे 1300 और सेम कलर, अ, यानी अगर कॉलम ऑफ ओ में जाता है फिर डबल टॉप बाई, तो ये क्लस्टर ऑफ काउंट ऑलमोस्ट 1300 का आपको दिख सकता है। तो ये Bharti Airtel chart setup bullish. BPCL chart setup neutral है, बट ओवरऑल अगर चार्ट की बात करें तो Bullish है। Bullish किस लेवल के ऊपर, यानी अगर 45 के ऊपर अगर निकलता है तो पॉसिबिलिटी है एक अपसाइड आपको मूव मिले 683 और 730 का। तो wait for the next double top buy जो कि 645 के ऊपर है। 645 के ऊपर इसमें जरूर देखना चाहिए बीपीसीएल में। Britannia chart setup neutral, wait, Bearish जो लेवल है फोर एट वन फोर के नीचे अगर जाता है तो Bearish होगा। सिप्ला चार्ट Setup Bullish है, next entry will be 1490 के ऊपर, यानी 1490 के ऊपर अगर सस-, जाता है क्लोज तो आप देख सकते हो। Coal India overall chart setup bullish है, आ, 430 के नीचे पैटर्न फेलियर लेवल है। Divi's lab setup bullish, आ, neutral है। आ, सी, आ, इसका अगर हम बात करें Setup की तो, आ, Bearish अभी भी है, but current risk, current, uh, uh, scenario पे भले ही Setup Bearish है लेकिन एंट्री नहीं है, एंट्री नेक्स्ट फॉलो तो, तो I think avoid करना चाहिए इस केस में। आ, डॉक्टर रेड्डी न्यूट्रल Setup है, आ, सॉरी, आ, Bullish, आ, यानी, आ, आ, लो पोल इसका वैल्यू है 6320, यस, तो Bullish Setup Bullish है और जो पैटर्न फेलियर लेवल बिलो 6180 है। Eicher motor Bearish setup, next entry will be below 3750, but affordable मुझे यहां बहुत ज्यादा कुछ नहीं दिख रहा है। आ, ग्रासिम क्लियर Bullish है, next double top buy above two one, uh, sorry above two two two, uh, जो डबल टॉप बाई वैल्यू है 2259 यानी 2260। HCL Tech setup neutral है, wait for the next double top buy. HDFC bank अभी भी Setup न्यूट्रल है, ना Bullish ना Bearish, सो अवॉइड करना चाहिए। HDFC life setup Bullish है, wait for the next follow through.
because risk जो है यहां पे ज्यादा है। हीरो मोटो Setup Bullish है, आ, अगर आप यहां पे अगर एंटर करते हैं तो 4365 आपका रिस्क है, यानी लेवल है बॉटम का, तो उस पे आप अगर otherwise wait for the next follow through. Hindalco setup neutral, next double top buy bullish opportunity हो सकता है, तो इस पे आप नजर रखिए। एचयूएल कुछ खास मुझे नहीं दिख रहा है, so avoid. ICICI bank setup bullish है, सो प्राइवेट बैंक में अगर हम देखें तो आईसीआईसीआई बैंक Bullish दिख रहा है। 1044 के नीचे अगर जाता है तो Setup आपका न्यूट्रल हो जाएगा, बट ओवरऑल इंटरेस्टिंग चार्ट है। इंडसइंड बैंक ये भी Setup Bullish है, तो प्राइवेट बैंक का एचडीएफसी बैंक एक न्यूट्रल है, गिर नहीं रहा है, अब, अब जो गिरा उसके बाद थम गया है। ICICI bank bullish, IndusInd bullish setup, but next follow through अगर कोई भी करेक्शन होता है, रिट्रेसमेंट होता है और उसके बाद डबल टॉप बाई आता है प्राइवेट बैंक में, तो नजर रखना चाहिए, because BANKNIFTY out perform कर रहा है। इंफोसिस Bearish है, Bearish अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। आईटीसी में आ, यस Setup Bullish हुआ है, पॉसिबिलिटी है एक अपसाइड मूव 424 और 430 तक, 33 तक दिख सकता है। और अगर प्राइस जो है आ, फिर से 400 के नीचे अगर जाता है तो आपका पैटर्न नेगेटिव हो जाएगा। JSW steel neutral setup, wait for the next follow through. Kotak bank neutral setup, wait for the next follow through. But यहां बेस बन रहा है कोटक में, कोटक में बेस इससे है, ये पैटर्न रीटेस्ट का एरिया है जहां पे प्राइस सपोर्ट ले रहा है, बहुत बड़ा कुछ आ, नहीं दिख रहा है, बट पॉसिबिलिटी है कि 1800 1900 तक जाके फिर से रिटर्न हो, तो ये बट Setup तो बन रहा है। L and T clear bullish, कल हमने आ, कल आ, मतलब लास्ट आ, video में डिस्कस भी किया था, Setup Bullish है, pattern failure level below 3600, इस पे नजर रखिए। एलटीआईएम Bearish Setup, और आपको आ, यहां पे रिस्क रिवार्ड अफोर्डेबल नहीं है, so wait for the next follow through, but setup bearish है। महिंद्रा महिंद्रा Setup न्यूट्रल है, Bullish जब तक नहीं होता है तब तक न्यूट्रल में I think न्यूट्रल में जो, जो भी ये Setup है थोड़ा अवॉइड कीजिए कोई भी पोजीशन का। मारुति का Setup यहां पे अगर डबल टॉप बाई आता है तो बहुत ही बढ़िया है, 11,690 के ऊपर 700 के ऊपर क्लोजिंग होता है तो जरूर मारुति पे ध्यान देना चाहिए। ट्रिपल टॉप है 0.25% पे।
Nestle India setup neutral है, सो अभी अवॉइड कीजिए। एनटीपीसी Bullish Setup है, डबल टॉप बाई यानी 340 के ऊपर अगर जाता है तो पॉसिबिलिटी है एक अपसाइड मूव आपको मिले, तो 340 के ऊपर आप ध्यान रखिए। 411 ये क्लस्टर ऑफ काउंट दिख रहा है मुझे, अगर ये जाता है तो ये इस पे नजर रखिए, जो कि थ्री, आ, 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 जो लेवल है 360 के ऊपर, सॉरी 360 के ऊपर अगर जाता है तो आपको एक बड़ा मूव मिल सकता है एनटीपीसी में। ओएनजीसी अभी भी Setup Bullish है और 285 के ऊपर आपको Bullish अपॉर्चुनिटी इसमें मिलेगा। Power grid setup bullish, wait for the next follow through. Reliance setup bullish है, बट करंट सिनेरियो में यानी करंट जो वहां पे है वहां पे एंट्री नहीं दिख रहा है, डबल टॉप बाई पे ही या एटलीस्ट कॉलम रिवर्सल होना चाहिए। तो सीआर वैल्यू यानी टू थ्री थाउजेंड के ऊपर अगर जाता है तो ही आप क्लोजिंग बेसिस पे तो ही फिर आप देखिए, otherwise avoid. SBI life neutral setup avoid करना चाहिए। एसबीआईएन Bullish Setup है, नेक्स्ट फॉलो थ्रू इस पे नजर रखिए। तो BANKNIFTY कहीं ना कहीं भैया अच्छा दिख रहा है। सन फार्मा ये भी Setup Bullish है, तो सन फार्मा में तो हर एक डबल टॉप बाई आपके लिए अपॉर्चुनिटी है। 1549 के नीचे पैटर्न फेलियर है। टाटा कंज्यूमर Setup Bullish है, wait for the next follow through. ऐसे हमने ये डिस्कस भी किया था कि पॉसिबिलिटी है two one two, uh, uh, one two four four और वन थ्री वन जीरो ये काउंट ओपन है तो पॉसिबिलिटी है, but wait for the next follow through. Tata Motors bullish setup, Tata group ही की बात ही मत करो, टाटा ग्रुप यानी थर्सडे को तो सब टाटा ग्रुप ऊपर थे और, आ, टाटा मोटर्स तो हमने काफी दिन से कवर भी किए थे, इवन टाटा कंज्यूमर भी किए थे, टाटा पावर कवर किए थे। तो ये टाटा मोटर्स भी bullish setup, next follow through interesting हो सकता है। टाटा स्टील ये भी एक बढ़िया कैंडिडेट दिख रहा है, जो कि पॉसिबिलिटी है 170 और 187, पैटर्न फेलियर लेवल बिलो 150, तो इस पे आप नजर रखिए टाटा स्टील पे। टीसीएस और ये सब जो आईपीओ टाटा एंड सन्स का जो आईपीओ आने वाला है, जो जिसके बात चल रही है, इसके चलते ये सब दिख रहा है कि, आ, टीसीएस हुआ, इवन टाटा केमिकल का अब बहुत ही बढ़िया उसमें दिखा। टेकेम कुछ खास नहीं, न्यू, अ, अवॉइड करना चाहिए। टाइटन Setup Bullish है, wait for the next follow through. UltraTech cement setup bearish है, बट रिस्क रिवार्ड अफोर्डेबल नहीं है, तो wait for the next follow through, इसलिए हम फॉलो थ्रू का वेट करेंगे। यूपीएल यहां पे अभी भी Setup न्यूट्रल है, तो आपको Bullish अपॉर्चुनिटी थोड़ा अवॉइड करके चलना चाहिए। विप्रो Setup न्यूट्रल है, अवॉइड। सो ये NIFTY 50 के स्टॉक रहे। और जैसा हमने बोला टाटा केमिकल एक भले ही NIFTY 50 का स्टॉक नहीं है, लेकिन एक video में हमने मल्टी कॉलम ब्रेकआउट भी डिस्कस किया था। दोस्तों ये, ये स्टॉक देखो आप, ये ऑलमोस्ट 6 डेज में का मूव है। 3% के चार्ट पे ये ट्रिपल टॉप भी फॉर्मेशन हुआ है, हाई भी ब्रेक किया इसने ये, और पॉसिबिलिटी है ये कंटिन्यू रहे। बट अभी करंट सिनेरियो में लॉन्ग कॉलम ऑफ एक्स है, तो क्या इधर जाके एंट्री करना चाहिए? Because हमेशा गलती यहां पे हो जाती है कि अब, अब, अब और ऊपर जा रहा है, और ऊपर जा रहा है, ले लो। नहीं दोस्तों, वेट करो, एक बार छूट गए गाड़ी में नहीं बैठे, वेट करो उसका, because करंट सिनेरियो में डिस्पैरिटी आई है, तो पॉसिबिलिटी है ये कॉलम कंसोलिडेशन में जाए, column of X, column of O, ये सब में जाए, उसके बाद फिर breakout. So wait for the next follow through. So इस तरह से ये 50 स्टॉक हमने कवर किया, जिसका चार्ट Setup Bullish, Bearish या न्यूट्रल। Bullish है तो Bullish opportunity, bearish bearish opportunity, neutral है अवॉइड कीजिए। और किस लेवल के ऊपर Bullish होना है वो भी हम डिस्कस किया, बट बहुत ज्यादा चार्ट मुझे नहीं दिखा Bullish. एक तो बैंक और टाटा ग्रुप यही Bullish मुझे दिखा, बाकी सब आइदर न्यूट्रल नहीं तो Bearish है, बहुत ज्यादा Bearish भी नहीं दिख रहा है, तो सॉर्ट ऑफ साइडवेज मूव मुझे दिख रहा है। सो होप आपको ये video पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए एंड लाइक कीजिए, कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much.